प्यारे बच्चों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, मैं आपकी अध्यापिका आरती सेठी आज आपके सामने प्रस्तुत हूँ एक नए रोचक विषय के साथ। बच्चों, ये तो आप सब जानते हैं, हम एक दूसरे के साथ अपने विचार कैसे व्यक्त करते हैं, बताइए। हाँ, सही कहा, बोलकर या लिखकर। और बच्चों, बोलने और लिखने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है? सही कहा, भाषा की। और भाषा के लिए हम सभी को पता है अलग-अलग स्थान पे अलग-अलग भाषाएँ बोली जाती हैं और हर भाषा के अपने शब्द होते हैं। और शब्द किससे मिलकर बने होते हैं? हाँ, अक्षरों से।
जरा सोचो, अगर हमारे जीवन में अक्षर न होते तो कैसा होता? जरा सोचो, अगर हमारे जीवन में अक्षर न होते तो कैसा होता?
तो हम एक दूसरे से बातचीत कैसे करते, लिखते कैसे, पढ़ते कैसे? चाहे कोई भी भाषा हो, चाहे वह अंग्रेज़ी हो, हिंदी हो, बंगाली, मराठी या उर्दू, सभी का आधार अक्षर ही तो हैं। क्या आपने कभी सोचा ये अक्षर किसने बनाए होंगे? जब ये अक्षर इस दुनिया में नहीं थे तब लोग एक दूसरे से अपनी बात कैसे करते होंगे? सोचिए। हाँ, सही कहा, तब लोग इशारों से, संकेतों से और चिन्हों से अपनी बात करते होंगे। तो बच्चों, वे अपने मन की बात को कहने के लिए चिन्हों का प्रयोग करते थे। धीरे-धीरे इन चिन्हों का स्थान प्रतीकों ने ले लिया। इस तरह वे प्रतीकों को पत्थरों पर उकेरने लगे और समय के साथ-साथ इन प्रतीकों का स्थान अक्षरों ने लिया। अक्षरों के विकास के साथ ही लिपि का विकास हुआ और लिपि का विकास होने के साथ ही शब्दों का, और शब्दों से वाक्य बने और वाक्यों से भाषा।
सोचो, यदि ये अक्षर न होते तो हम किस किस चीज़ से वंचित रह जाते।
सोचो और बताओ। बहुत अच्छे।
हम कैसे अपने इतिहास का पता लगा पाते यदि भाषा न होती, अक्षर न होते।
हमें कैसे पता चलता कि हमारे पूर्वज किस तरह से रहते थे, उनकी क्या सोच थी, किस तरह से समय के साथ साथ परिवर्तन आए। हम हमारे पूर्वजों का ज्ञान और अनुभव इन अक्षरों की मदद से ही तो ले पाए और इन अक्षरों की इस भाषा की मदद से ही हम आने वाली पीढ़ी को अपने आज के बारे में बता पाएंगे। अक्षरों की मदद से ही हम अपने विचार बोलकर या लिखकर व्यक्त कर सकते हैं। आज हम आपकी हिंदी की पाठ्य पुस्तक में संकलित पाठ पाँच अक्षरों का महत्व पढ़ेंगे। इस लेख को श्री गुणाकर मुले जी ने लिखा है। आइए लेख पढ़ने से पहले हम गुणाकर मुले जी के जीवन के बारे में जानें। महाराष्ट्र के अमरावती जिले के सिंधी बुजुर्ग गांव में 3 जनवरी सन 1935 को गुणाकर मुले का जन्म हुआ था। इन्होंने एमए गणित परीक्षा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पास की थी। शिक्षा समाप्ति के बाद इन्होंने अपना जीवन स्वतंत्र लेखन एवं पत्रकारिता के क्षेत्र में लगा दिया। इन्होंने विज्ञान के विभिन्न कठिन विषयों पर रोचक ढंग से लिखा है।
गुणाकर मुले विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में निरंतर लिखते रहे हैं। इनकी मौलिक प्रकाशित पुस्तकें लगभग तीस हैं। उनमें से प्रमुख हैं सूरज चांद सितारे, भारतीय अंक पद्धति की कहानी, अक्षर कथा, भारतीय लिपियों की कहानी, भारतीय विज्ञान की कहानी, प्राचीन भारत के वैज्ञानिक, ब्रह्मांड परिचय, भास्कराचार्य अंतरिक्ष यात्रा, सौर मंडल आदि। इनमें से भारतीय अंक पद्धति की कहानी और भास्कराचार्य अंतरिक्ष यात्रा इनकी पुरस्कृत रचनाएं हैं।
तो बच्चों, आज के इस लेख में आओ जानें अक्षरों का हमारे जीवन में क्या महत्व है।
यह पुस्तक अक्षरों से बनी है। सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी हैं। तरह तरह की पुस्तकें तरह तरह के अक्षर। दुनिया में अब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं। हज़ारों पुस्तकें रोज़ छपती हैं। तरह तरह के अक्षरों में हज़ारों की तादाद में रोज़ ही समाचार पत्र छपते रहते हैं। इन सब के मूल में हैं अक्षर। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि आदमी अक्षरों को न जानता तो आज इस दुनिया का क्या हाल होता। कोई कह सकता है कि हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं। अक्षरों का ज्ञान हमें किसी ईश्वर से मिला है। पुराने ज़माने के लोग सचमुच ही सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं, बल्कि स्वयं आदमी ने की है। अब तो हम यह भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में किस समय हुई।
हमारी धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है।
दो तीन अरब साल तक इस धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल तक केवल जानवरों और वनस्पतियों का ही इस धरती पर राज्य रहा। आदमी ने इस धरती पर कोई पाँच लाख साल पहले जन्म लिया। धीरे धीरे उसका विकास हुआ। कोई दस हज़ार साल पहले आदमी ने गांवों को बसाना शुरू किया। वह खेती करने लगा।
वह पत्थरों के औजारों का इस्तेमाल करता था। फिर उसने तांबे और कांसे के भी औज़ार बनाए।
प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के ज़रिए अपने भाव व्यक्त किए, जैसे पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र। इन चित्र संकेतों के बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए।
जैसे एक छोटे वृत्त के चहुं ओर किरणों की द्योतक रेखाएँ खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था।
बाद में यही चित्र ताप या धूप का द्योतक बन गया। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तब जाकर काफ़ी बाद में आदमी ने अक्षरों की खोज की। अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से छह हज़ार साल हुए हैं, केवल छह हज़ार साल।
अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। आदमी अपने विचार और अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा। तब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया, तब से इतिहास आरंभ हुआ। किसी भी कौम या देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमी के लिखे हुए लेख मिलने लग जाते हैं। इस प्रकार इतिहास को शुरू हुए मुश्किल से छह हजार साल हुए हैं। उसके पहले के काल को प्रागैतिहासिक काल यानी इतिहास से पहले का काल कहते हैं।
अतः हम देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को न जान पाते। हम यह न जान पाते कि कितने कुछ हजार सालों में आदमी किस प्रकार रहता था, क्या क्या सोचता था, कौन कौन राजा हुए इत्यादि।
अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। अक्षरों की खोज करने के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिख कर रखने लगा। इस प्रकार एक पीढ़ी के ज्ञान का इस्तेमाल दूसरी पीढ़ी करने लगी। अक्षरों की खोज करने के बाद पिछले छह हजार सालों में मानव जाति का तेजी से विकास हुआ। यह महत्व है अक्षरों का और उनसे बनी हुई लिपियों का। अतः हम सबको अक्षरों की कहानी मालूम होनी चाहिए। आज जिन अक्षरों को हम पढ़ते या लिखते हैं, वे कब बनाए गए, कहाँ बने और किसने बनाए, यह जानना ज़रूरी भी है। तो बच्चों, इस तरह आपने इस लेख के ज़रिए जाना अक्षरों का महत्व और किस तरह से अक्षरों की खोज हुई। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहती हूँ। आप दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर दें। पहला, दुनिया में अब तक कितनी पुस्तकें छप चुकी हैं? विकल्प हैं करोड़ों, हजारों, सैकड़ों, अरबों। तो बताइए। शाबाश, करोड़ों। अगला प्रश्न है, अक्षरों का महत्व पाठ के लेखक हैं। विकल्प हैं गुणाकर मुले, गुणाशंकर मुले, गुणारंग मुले, गुणाराम मुले। तो बताइए। बहुत अच्छे, गुणाकर मुले।
अक्षरों को हम कितने समय से जानते हैं? विकल्प हैं आदिकाल, अनादिकाल, मध्यकाल, वर्तमान काल। बताइए। शाबाश, अक्षरों को हम अनादिकाल से जानते हैं। अगला प्रश्न, लोगों की मान्यता के अनुसार अक्षरों का ज्ञान हमें किससे मिला है? विकल्प हैं नेता, राजा, पुरोहित, ईश्वर। तो बताइए क्या मान्यता थी लोगों की कि अक्षरों का ज्ञान किससे मिला है? शाबाश, आपने सही बताया, ईश्वर। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अक्षरों की खोज का सिलसिला लगभग कब शुरू हुआ? एक हजार साल पहले, दस हजार साल पहले, छह हजार साल पहले या दो हजार साल पहले? सही विकल्प चुनिए। बिल्कुल सही, छह हजार साल पहले। धरती कितने साल पुरानी है? चार अरब साल, पाँच अरब साल, तीन अरब साल या छह अरब साल? बताइए। शाबाश, पाँच अरब साल। गांवों का विकास कितने वर्ष पूर्व हुआ? विकल्प हैं आठ हजार, बारह हजार, छह हजार, दस हजार। तो क्या है सही उत्तर? हम्म, दस हजार। अक्षर जानने से पहले मनुष्य किस प्रकार संदेश भेजता था? आवाज रिकॉर्ड करके, चिल्लाकर, चित्रों के माध्यम से, घंटी बजाकर। बहुत अच्छे, चित्रों के माध्यम से। बच्चों, अब आपके सामने कुछ वाक्य दिए गए हैं। आप सही या गलत वाक्य चुनिए। पहला,
आदमी पहले पत्थर से बने औजार इस्तेमाल करता था।
बताइए सही या गलत? बिल्कुल सही, ये वाक्य सही है। अगला वाक्य है,
इतिहास को शुरू हुए लगभग पाँच हजार वर्ष हुए हैं।
क्या ये वाक्य सही है या गलत? बहुत अच्छे, ये वाक्य गलत है। कितने वर्ष हुए हैं इतिहास को शुरू हुए? हाँ, छह हजार। अगला वाक्य, आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से इतिहास आरंभ हुआ। ये वाक्य सही है या गलत? बहुत अच्छे, ये सही है। अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। सही या गलत? हाँ, सही। दिए गए शब्दों की सहायता से रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। आदमी ने गांवों को बसाना लगभग रिक्त स्थान वर्ष पहले शुरू किया था। दिए गए शब्दों में से सही उत्तर छांटिए। शाबाश, दस हजार। अगला, अक्षरों से रिक्त स्थान बनती हैं। क्या बनती हैं? शाबाश, लिपियाँ। अगला वाक्य, इतिहास से पहले के काल को रिक्त स्थान कहते हैं। क्या कहते हैं इतिहास से पहले के काल को? बहुत अच्छे, प्रागैतिहासिक काल। क्या कहते हैं? प्रागैतिहासिक काल। अगला वाक्य, प्रागैतिहासिक मानव अपने भाव रिक्त स्थान बनाकर व्यक्त करता था। क्या बनाकर व्यक्त करता था? बहुत अच्छे, चित्र बनाकर। तो इसमें क्या आएगा? चित्र। अगला वाक्य है, ताप का द्योतक रिक्त स्थान का चित्र था। बताइए किसका चित्र था? शाबाश, सूर्य का। बच्चों, पाठ में ऐसा क्यों कहा गया है कि अक्षरों के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई?
आप अपने उत्तर को लिखें।
अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई जब आदमी अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा, जिससे वह सभ्य कहा जाने लगा। आदमी के लिखना आरंभ करने से ही इतिहास का आरंभ हुआ और एक पीढ़ी के विचार दूसरी पीढ़ी तक पहुँचने लगे। इसी के साथ विकास गति तेज हुई। इस प्रकार एक नए युग की शुरुआत हुई।
अगले प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं।
अक्षरों के ज्ञान से पूर्व मनुष्य अपनी बात को दूर दराज के इलाकों तक पहुँचाने के लिए किन किन माध्यमों का सहारा लेता था?
बहुत अच्छे, आपने सही बताया।
मनुष्य अक्षरों की खोज करने से पूर्व अपने संदेशों को दूर दराज के इलाकों तक पहुँचाने के लिए चित्रों का सहारा लेता था।
वह पशु पक्षियों, आदमियों तथा अन्य वस्तुओं के चित्र बनाकर अपनी बात दूर दूर के इलाकों में पहुंचाता था। बाद में इन चित्रों ने भाव संकेतों का रूप ले लिया और मनुष्य इनके माध्यम से अपनी बात पहुँचाने लगा। अगले प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं।
अक्षरों के महत्व की तरह ध्वनि के महत्व के बारे में जितना जानते हो लिखो।
जिस तरह से अक्षरों का महत्व है, ध्वनि का भी तो कितना महत्व है। तो बच्चों, इसे आप लिखिए। मौखिक भाषा का जीवन में क्या महत्व होता है?
इस विषय में भी सोचो और लिखो।
बच्चों, क्या आपको पता है, हर वैज्ञानिक खोज के साथ किसी न किसी वैज्ञानिक का नाम जुड़ा होता है, लेकिन अक्षरों के साथ ऐसा नहीं है। ऐसा क्यों है? चलिए मैं आपको बताती हूँ।
यह सत्य है कि हर वस्तु के आविष्कार में किसी न किसी वैज्ञानिक का योगदान रहता है, लेकिन अक्षरों की खोज किसी व्यक्ति विशेष की देन नहीं है। यह मानव जाति के सम्मिलित प्रयास का फल है। अक्षरों का विकास अनेक वर्षों के प्रयास एवं अभ्यास के फलस्वरूप हुआ। इसका किसी एक व्यक्ति ने आविष्कार नहीं किया, अतः इसके साथ किसी वैज्ञानिक का नाम नहीं जुड़ पाया।
पुराने ज़माने में लोग यह क्यों सोचते थे कि अक्षर और भाषा की खोज ईश्वर ने की थी? अनुमान लगाओ और बताओ। आप अपने उत्तर को अपनी नोटबुक में लिखिए। अगला प्रश्न, बच्चों, अक्षरों के महत्व के साथ ही मनुष्य के जीवन में गीत, नृत्य और खेलों का भी महत्व है।
आप उनके महत्व के बारे में जानकारी इकट्ठी करो और लिखो।
अगला प्रश्न,
क्या होता अगर हमारे पास अक्षर न होते? क्या होता अगर हमारे पास भाषा न होती? बच्चों, फिर से एक बार इस लेख को ध्यान से पढ़ें और इन प्रश्नों के उत्तर दें। आप इन्हें अपनी नोटबुक में लिखें।
बच्चों, अब हम पाठ के एक नए पड़ाव पे चलते हैं, जिसका नाम है भाषा की बात। अनादिकाल में रेखांकित शब्द का अर्थ है जिसकी कोई शुरुआत या आदि न हो। यह शब्द मूल शब्द के शुरू में कुछ जोड़ने से बना है। इसे उपसर्ग कहते हैं। इन उपसर्गों को अलग करके मूल शब्दों को लिखकर उनका अर्थ समझो।
पहला शब्द है असफल। असफल में
मूल शब्द है फल। फल से पहले स उपसर्ग लगाने पर नया शब्द बना सफल। सफल में अ उपसर्ग लगाने पर नया शब्द बना असफल। तो हम इस तरह से लिखेंगे अ स फल। अगला शब्द है अदृश्य। इसमें से आप उपसर्ग को अलग करके मूल शब्द लिखिए। अगला शब्द है अनुचित। कीजिए आप उपसर्ग और मूल शब्द को अलग अलग। अगला शब्द है अनावश्यक। अनावश्यक में उपसर्ग क्या है? अन। और हमारा मूल शब्द क्या है? आवश्यक। और इसका अर्थ आपको पता ही है, आवश्यक यानी ज़रूरी और अनावश्यक गैर ज़रूरी। अगले शब्द की तरफ़ बढ़ते हैं, अपरिचित। इसमें आप उपसर्ग अलग कीजिए और मूल शब्द अलग। अगला शब्द अनिच्छा। शाबाश। जब अनिच्छा में से हम अन उपसर्ग को अलग कर देंगे और मूल शब्द इच्छा को अलग कर देंगे, तब बताइए इच्छा का अर्थ क्या है? बहुत अच्छे, चाह या अभिलाषा। बच्चों, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ़। वैसे तो संख्याएँ संज्ञा होती हैं, पर कभी-कभी ये विशेषण का काम भी करती हैं। जैसे नीचे लिखे वाक्य में,
हमारी धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है।
अगले वाक्य को देखिए, कोई दस हज़ार साल पहले आदमी ने गांवों को बसाना शुरू किया। इन वाक्यों में रेखांकित अंश साल संज्ञा के बारे में विशेष जानकारी दे रहे हैं, इसलिए ये संख्यावाचक विशेषण हैं। संख्यावाचक विशेषण का इस्तेमाल उन्हीं चीज़ों के लिए होता है जिन्हें गिना जा सकता है, जैसे चार संतरे, पाँच बच्चे, तीन शहर। पर यदि किसी चीज़ को गिना नहीं जा सकता तो उसके साथ संख्या वाले शब्दों के अलावा माप तोल आदि के शब्दों का इस्तेमाल भी किया जाता है। जैसे तीन जग पानी, एक किलो चीनी। यहाँ रेखांकित हिस्से परिमाणवाचक विशेषण हैं, क्योंकि इनका संबंध मापतोल से है।
अब आगे लिखे हुए को पढ़ो।
खाली स्थानों में बॉक्स में दिए गए
माप तोल के उचित शब्द छांट कर लिखो।
तीन रिक्त स्थान खीर। तो बताइए, दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द उचित है? तीन खाली स्थान खीर। शाबाश, तीन कटोरी खीर। अगला, दो खाली स्थान ज़मीन। तो ज़मीन के लिए हम कौन सा शब्द इस्तेमाल करेंगे? बहुत अच्छे, आपने सही बताया, एकड़। छह खाली स्थान कपड़ा। तो कपड़े के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे? क्या शब्द आएगा? हाँ, इसके लिए आएगा मीटर। दो खाली स्थान कॉफी। बहुत अच्छे, दो कप कॉफी। एक खाली स्थान रेत। तो रेत का माप तोल के लिए तो बताइए। शाबाश, ट्रक। पाँच रिक्त स्थान बाजरा। हम्म, शाबाश, किलो। एक रिक्त स्थान दूध। आपको पता है दूध के मापतोल की इकाई क्या है? बहुत अच्छे, लीटर। अगला, तीन रिक्त स्थान तेल।
दिए गए शब्दों के आधार पर उत्तर बताइए। शाबाश, चम्मच। बच्चों, क्या आपको पता है अपनी लिपि के कुछ अक्षरों के बारे में जो अब प्रयोग में नहीं रहे? जानकारी इकट्ठी करो और लिखो ऐसे अक्षर जो अब प्रयोग में नहीं रहे। और ऐसे प्रचलित नए अक्षर जो अब प्रयोग में आ गए हैं तो लिखिए। अगला प्रश्न, लिखित और मौखिक भाषा के हानि लाभ के बारे में अपने दोस्तों के बीच चर्चा करो। अगला प्रश्न, अक्षर ध्वनियों, स्वरों और व्यंजनों के प्रतीक होते हैं। उदाहरण के लिए हिंदी, उर्दू और बांग्ला आदि शब्दों में प्रत्येक अक्षर के लिए उसकी ध्वनि निर्धारित है। कुछ चित्रों से भी संकेत व्यक्त होते हैं। आपके सामने कुछ चित्र दिए गए हैं, उनसे क्या संकेत व्यक्त होते हैं बताओ। पहला चित्र देखिए और बताइए ये संकेत क्या व्यक्त कर रहा है। बहुत अच्छे, यह आगे स्कूल होने का संकेत है। दूसरा चित्र देखिए और बताइए ये संकेत क्या व्यक्त कर रहा है। शाबाश, वृत्त के यानी सर्किल के बाईं ओर जाने का संकेत। अगला चित्र देखिए, बताइए। शाबाश, हाँ, सड़क दाईं ओर घूम रही है। अब बढ़ते हैं अगले चित्र की तरफ, देखिए और बताइए। बहुत अच्छे, सड़क बाईं ओर घूम रही है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आज का लेख अक्षरों का महत्व आपको बहुत रोचक लगा होगा। तो बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए अलविदा।